हाई अब्रिबन मैं राजन चावरी उमीद है सभी के सभी अच्छे होंगे आज बात करेंगे हाउ तू कंसेंट्रेट अन स्टेडीज फोर लोंग आस मेरे पास बहुत सारे ऐसे सवाल आए जैसे कुछ समय बात पढ़ाई में मनी नहीं लगता ज्यादा देर तक पढ़ाई नहीं कर पाते ज्यादा देर तक हम कुछ भी याद नहीं रख पाते ऐसे ही बहुत से सवाल आप सभी के मन में भी होंगे आज मैं आपको इन सभी स्वालों के जवाब के बारे में बताने वाला हूँ जब भी आप किसी भी काम को बोज मान करके करते हैं ऐसे काम कभी भी सफल नहीं होते अगर आप पढ़ाई को भी बोज समझ कर करते हैं तो आप अच्छी तरह से पढ़ाई नहीं कर सकते हैं इसलिए पढ़ाई को बोच ना समझें मन लगा कर पढ़ें अगर आपका पढ़ने का मन नहीं है तो जबरदस्ति किताब खोल करके मत बैठो अगर आप ना चाहते हुए भी पढ़ने बैठ जाओगे ऐसी सिच्वेशन में आप ना तो कुछ याद कर पाओगे और ना ही कुछ समझ पाओगे अब यहाँ पर एक सवाल उड़ता है कि हम पढ़ाई में इंटरस्ट कैसे ले आज मैं आपको एक तरीका बताने बाला हूँ इसे ध्यान से समझना अगर आप चाते हैं कि आपका मन पढ़ाई में लगे तो एक तीचर बन जाई यहाँ पर तीचर बनने का मतलब है कि आपने जो भी पढ़ाए वो किसी दूसरे को पढ़ा दो चाहे वो आपका दोस्त हो रिष्टेदार हो आपका कोई भी घर का मेंबर हो कोई भी हो जो भी मिले उसे ही पढ़ा दो नहीं तो एक तरीका और है आप एक बोर्ड खरीदो और ऐसा सोचो imagine करो कि आप बहुत सारे लोगों को पढ़ा रहे हैं मैं आपको दूसरों को पढ़ाने के लिए इसलिए कह रहा हूं क्योंकि जब हम पढ़ाई करते है हमें लगने लगता है कि हमें सब कुछ याद हो गया लेकिन असलियत में हमें कुछ भी याद नहीं हुआ होता जब आप किसी दूसरे को पढ़ाऊगे उस समय आपको पता लग जाएगा कि आप क्या क्या भूल रहे हो और कहां कहां अटक रहे हो सब कुछ जानने के बाद आप उन सभी चीजों को दुबारा पढ़ सकते हैं अगर आप एक स्टूडेंट बनकर याद करेंगे और एक टीचर बनकर उसे पढ़ाओगे तो मज़ा ही कुछ होर होगा ऐसा करने से आपका मन भी लगेगा और आप किसी भी चीज को लंबे समय के लिए याद भी रखता होगे मिरी एक ट्रिक कैसी लगी मुझे कमेंट के जरीए जरूर बताईएगा दोस्तों आपके कमेंट से मुझे प्रेंट ना मिलती है कुछ अच्छा करने की कुछ नया करने की Thank you so much guys मुस्कुराते रहो मुस्कुराट देते रहो पढ़ते रहो और पढ़ते रहो Thank you so much